संगत को हार्धिक अभिनंदन आज हम सब के लिए नागपाल परिवार के लिए एक बहुती चुप दिन है कि आज गुरु महाराज ने ये दर्वार की सेवा कमांडर अंकल के तूम हम सब को हमारे को बक्षे गुरु महाराज का बहुत बहुत शुकराना जैसा कि संगत को क्योंकि मैंने कई बार सच्छन किये हैं तो संगत को मालूम है कि मेरी इस लाइफ में गुरु महाराज ने जर्नी शुरू कराई दाट वाज येर 1998 फिर मेरी इसमें ब्रेक आगया ब्रेक भी महाराज ने ही करवाना है तुरू दुवारा भी महाराज की किरपा से ही होना है तो गुरु माराज की किर्पा से 1998 के बाद जो ब्रेक आया मेरा तो मेरा नेवी छोड़ने के बाद गुरुगाओं में शिफ्ट होना और कमांडर शर्मा जो मेरे भाई जैसे हैं और सीनियर थे नेवी में वो मेरे को गुरु माराज के पास लेकर गए और जो मुझे पहले लेकर गया था वो भी हमारे नेवी के थे उन्होंने गुरु माराज के पास आना छोड़ दिया पर शर्मा सर ने जो हमें जोड़ा दुबारा तो वो जर्णी आज तक कंटिन्यू है क्योंकि शर्मा साब खुद गुरु माहराज से पूरे भक्त भाव से जुड़े हैं, हम सब जानते हैं इस बात से. जब पहली बार गए तो गुरु माहराज ने पहले ही दिन बेटे को चार फोटोग्राफ दिये थे, सब को मालूम है, और वो मैं समझता हूँ कि मेरे परिवार की हम चारों की परिवार में एंट्री गुरु माहराज ने अपनी शरण में कर दी. मेरा ये मानना है और मानना है नहीं विश्वास है पूरण कि गुरु की शरण में जब गुरु ने हमें ले लिया तो सारी संगत का गुरु माहराज ने जो आपको किसी भी रूप में उठाया हो, बी इट स्प्रिच्वल, बी इट फाइनेंशल, बी इस कुछ भी अगर जिन्दगी में प्राव्ब्रम रही है, आपको पूरण विश्वास है तो गुरु माहराज वो आपको जरूर देंगे और सारी संगत को मालूम है कि हमेशा उनकी जुड़ने से अपवर जरनी रही है उनकी, को भी मेरे को तो अभी तक कोई ऐसी संगत नहीं मिली कि जो ये कहे कि मेरा तो डाउन फाल हुआ है, अगर आप मेकेरियलिस्टिक को डाउन फाल अगर किसी का हुआ भी होगा, तो वो आपके लिए अच्छा है, अभी हमें एक शबत सुन रहे थे, जिसमें वो जो आ अपने दुखों को छोड़कर, जुड़कर, जिसकी जो वस्तूस वो ले जाएगा, वो शबत में हमें कितना बड़ा मेसेज है, तो उसी तरह हम अगर गुरु महराज से जुड़े रहें, तो गुरु महराज खुदी आपके पास आकर, किसी ना किसी रूप में आपका कारि करेंगे, इसमें मेरे को कोई दो राए नहीं है, बिल्कुल दो राए नहीं है, मेरा तो ये मानना है और मेरा खुद का experience है, कि गुरु महराज से जुड़ने के बाद, मेरा और मेरे परिवार का, मेरे बच्चों का, जिन्दगी के प्रती रिवया बदल गया है और हम हर रोज कुछ न कुछ गुरू महाराज की किरपा से जिन्दगी में अपने आपको इंप्रूव करते रहते हैं क्योंकि हमें गुरू पे श्वास है हम हर चीज गुरू पे छोड़ देते हैं हमारा सुख, दुख, सब गुरू महाराज पे छोड़ा हुआ है गुरू महाराज ने हमें दुख सहने की सुख में ज़्यादा उसको भोगने की मतलब उचलने की वो नहीं दिये कि अपना जमीन से जुड़े रहो, गुरू से जुड़े रहो बस हमने तो यही सीखा है और मेरा पर्सनली मेरा यह एक्सपिरेंस है कि मुझे हम सब कहते हैं गुर जी कहते थे कि जूतों के पास जब आओ जूतिया देविच अपनी एगो छड़के आओ वो तो क्योंकि मैं इंसान हूँ वो मैं अची करी नहीं पाया हूँ पर गुरू महराज से मैं रोज जब अपना मन की बात कहता हूँ बैठकर या डायरी का एक पन्ना लिकर मैं गुरू महराज से यही कहता हूँ यह महराज मेरी जो यह गुसा और इगो है इसको कम करो कम करो और एक दिन ऐसा करो मेरे को जोड के रखो ये जीरो हो जाए तो एक दिन में कहने से जीरो नहीं होगी हमें effort करनी पड़ती है रोज ये गुरू से ही सीखा है तो हम सबने सीखा है पर मेरा तो ये मानना है गुरू बिन गोर अंधार, गुरू बिन समझ ना आवे तो सारे काम हमारे सुख दुख जो भी जिन्दगी में उन्ती या कोई काम रुटता है गुरू माराज जरूर उरन करते हैं अपने समय के अनुसार अगर आप चाहो कि आज मेरा काम अभी कर दें गुरू जी को मालूम है कि कब आपको ये काम होगा या नहीं होगा क्योंकि गुरू माराज ही जानते है कि क्या आपके लिए अच्छा है क्या आपके लिए अच्छा नहीं है बस मैं तो जुड़ा, साथ में मेरा परिवार जुड़ा माबाप जुड़े थे और हम सब जुड़े हएं बच्चे भले ही हमारे साथ नहीं है पर वो भी गुरू माराज से हर कारे गुरु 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 बस और कुछ नहीं गुरु माराज ही करेंगे जो kाम करने है जिन्ध Congo के तो गुरु के ऊपर पूरन भरोसा रखे सारी संगत से यही है अपना एक्स्पीरियंस की गुरू से शर्दा पुर्वक जुड़े रहें और गुरू जी यह भी कहते थे कि पैसा कमाना आपके लिए जरूरी है जीवन जीने के लिए पर पैसा वो कमाओ जो सही धंग से कमाया हो तो बिलकुल हर कोई इंसान को जिनदगी जीने के लिए इस संसार में कोई ना कोई रोजगार का जरिया चाहिए गुरू महाराज ने हर किसी का पेट भरने के लिए एक तरीका बनाया हुआ है गुरू महाराज तो उनका भी पेट भरते हैं जो शबद में आता है कि पत्थर में कीडे मकोडों का भी हमने सुना है कि गुरू महाराज की किरपा से सब का पेट भरता है तो हमें इस बात की कभी कोई चिंता नहीं एटलिस मुझे तो नहीं होती कि क्या होगा क्या नहीं होगा जरूर हाँ एक दो वरी लगता है कि यार क्या होगा पर दूसरे दिनी यार गुरू जी है ना देख लेंगे बस इस तरीके से मैं संगत से अन्रोद करूँगा कि अपना पूर्ण विश्वास रखें गुरू से जुड़े रहें और हम सब का कल्यान होगा बस यहीं पर अपनी बानी को विराम देता हूँ जै गुरुजी जै गुरुजी संगत जी सबसे पहले सरिता गोएल आंटी प्लीज अन्मूट और अपना सत्संग शेर करें जै गुरुजी आंटी जै गुरुजी अंकल जै गुरुजी सारी संगत को मैं फर्स टाइम अपना सत्संग शेर कर रही हूँ मैंने लास्ट टू-्री टाइम्स भी ट्राय किया था मगर मालुम पड़ा कि मेरे खोन में कुछ इशू था और शायद गुरुजी की तब मर्जी नहीं थी उन्होंने मुझे और बड़ा सत्संग एक्सपिरेंस करवाना था मैं गुरुजी को लगभग 7-8 साल से फॉलो कर रही हूँ लेकिन गुरुजी के साथ मेरा जो इन डेप्थ जिसे बोलते हैं कि एक अंकंडिशनल लव और कनेक्शन लास्ट यर बना जब मुझे कोविड हुआ था नवेंबर में और मैं दिवाली के इस पूरे मन्थ में मैं 26 डेस तक अपनी बेटी से अपने पेरेंट से सबसे अलग थी और मेरे पास गुरुजी का सिरफ एक सिंपल सा एक स्वरूप मेरे घर में उनका एक फोटो लगावा था और मजबूरन आउट ओफ लोनलिनेस मैंने गुरुजी से बात्चीत करना शुरू कर दिया और यह एक्स्ट्रीमली कनेक्टेट विद गुरुजी एवर सिंस देन मैंने मैंने कोई सूपर्स्टीश तरीके से गुरुजी को फॉलो नहीं किया है बिइंग वर्किंग सिंगल मदर मेरे पास जादा तर बहुत टाइम करंच रहता है मैं कभी गुरुजी का सुंदर से दरबार नहीं सजा पाती कभी मैं उनका चोला ये सब जिसे सब लोग बहुत अच्छे से बना के रखता है मैंने कभी वो प्रोविजिन ना मेरे को पूरे हो पाई ना मैं कभी कर पाई मगर मैंने बहुत चिद्दत के साथ हमेशा गुरुजी के साथ कनेक्शन बना के रखा है जिफ अज़ एस रिजल्ट अफ दिस आई थिंक बहुत सारे सत्संग सुनती आई हूँ और पहले मैंने गुरुजी की खुश्बू experience करी कुछ महीने पहले मेरी मदर के घर में मैं सो रही थी और तीन साथे तीन के करीब यह लगबाग काफी टाइम से चलता है कि तीन साथे तीन के करीब मेरे को एक जटका लगता है और मेरी नींद खुल जाती है और मैं समझ जाती हूँ कि गुरुजी मुझे उठा रहे है कि मैं उठके थोड़ा सा मंतरजाप करूँ और उनका ध्यान करूँ तो ऐसे ही एक दिन तीन साथे तीन बज़े मैं मेरी मदर के घर में सो रही थी और मुझे बहुत स्ट्रॉंग गुलाबों के खुश्बू आई और मैंने गुरुजी को उस टाइम पर उनकी प्रेजेंस फील कि लेकिन at the same time मुझे बहुत रिग्रेट रहता था कि मैं कभी भी गुरुजी को रियल लाइफ में नहीं देख पाई हूँ जैसे old संगत हैं मेरे मन में हमेशा ऐसे thoughts आते थी कि एकर मैं रियल में गुरुजी के सामने कभी बैठी होती तो मुझे कैसा फील होता तो ऐसे करते हैं मुझे काफी बारी गुरुजी ने मुझे मेरे ही घर में बहुत बारी अपनी प्रेसेंस फील कराई है मतलब मैं अपनी बेटी की साथ यहां पर अकेले रहती हूँ तो मुझे गुरुजी ने एक भी दिन ऐसा नहीं फील होने दिया कि I am alone I am living alone with my daughter यहां ने मेरे पेरेंस की इंग्साइटी को मतलब मेरे ओपर हावी होने दिया तो I have never felt alone or I have never felt nervous you know taking care of everything all by myself here and हमेश्चा मुझे उनकी प्रेसेंस फील हुई है तो the recent experience is कि last Friday मेरी दॉर्टर के exams खतम हुए and वो बहुत excited तो हम लोग बाहर निकले और बहुत अच्छा वेदर था और मैंने बोला चानक के मंदिर चलते हैं हम बाहर सही वहां से मथा टेक के आएंगी मेरा बहुत मनने मेरी डॉर्टर भी बहुत रिलिजिसली फॉल करती है शी तेन यूर्स ओल तो उसने बोला ठीक है और हम निकल तो हम मेरी कार में हमने गुरुजी का सत्संग लगाया और हम सत्संग सुनते सुनते बहुत अराम अराम से हम जा रहे थे और फ्रम गुरुगाव टू चातरपूर की ड्राइब बहुत खुबसूरत है इन एनी केस और वेदर भी बहुत अच्छा था सड़नली हम एक स्ट्र अर्टा पर गुरुजी भी लिखा हुआ था और साइट पर उस पर ब्लेसिंग जौरुजी का उनका साइन भी था और मैंने मेरी बेटी को बोला अली देखो यह कहां से यह कार यहां पर आगी यह तो पूरे रस्ते में थी नहीं अचानक से कैसे गाड़ी आ गई तो मेरी ड होचे तो वोट आए एक्सपिरियंस्ट वाज आउट ओफ दिस वर्ल्ड मुझे अभी भी बतातो यह भी गूसबंस हो रहे हैं सड़नली मैंने देखा तो पहले तो मुझे जो ड्राइवर थे कार में और कोई भी नहीं था सिरफ और ड्राइवर थे जब मैंने उन मेरी बेटी को ऐसे चुछा ड़ी दिखा नहीं बट वो कोशिश कर रही थी और बस अभी मैं यह अब्साफ करी रही थी तो रैर व्यू मिरर से मैंने साक्षात गूरुजी को देखा मैंने उनको कार ड्राइवर सीट पे गूरुजी थे मैंने उनके साथ उन ने मेसाथ रैर लेकिन विसके बाद मन में ऐसे बन द्रशन में और अगर भूशेशन लारही थी-चि अगर जीय old me कि कैसे अपना सर परेंड़ डख्ती मैं उनका उनके पbn हो तच ही अमकी ओव वां दी आ Dem लिटरली मैंने उन्हें देखा और उसके बाद वह होता है ना हम human beings we are very shallow mortals हम लोग फिर भी इन चीजों में कहिना की एक डाउट रखते ही हैं तो मैंने फिर भी गाड़ी को उनको overtake किया और मैंने आगे जाके देखा तो it was someone else वो कोई और थे और उनका he was bald लेकिन उनकी मूचे थी और वो कोई और gentleman थे मैं उसके बाद आगे निकल गई मैं रादा स्वामे वाली सचंग रादा स्वामी व्यास वाली वह सचंग वाली रोड पे टर्न करी वहां से मैंने गुरुजी के आश्रम की रोड की तरफ टर्न लिया वहां पर बाहर गाड़ी र की और वो गुरुजी के मंदिर की तरफ जा रहे थे और मैं बाहर जा रही थी कोईंसिदेंटली मुझे नहीं पता क्या कैसे क्या वो टेलीपेथी था कि वो भी रुक गए और मैं भी रुक गई और हम ऑपोजिट साइड में हमारी गाड़ियां फेसिंग थी और उन्होंने इस नहीं है और भी रहे थे नहीं है और फेसजिए नहीं पासी नहीं पर जाएज नहीं कर देज ते में अर उनको बहुत हर चीज़क नहीं कर दाना है यह सब शाएद नहीं कर पाती लिखिन मैं कोशिश करते हूं कि मैं उनके साथ एक deep connection बना करते हूं I really, you know, felt this beautiful experience on Friday Jai Guruji, thank you Jai Guruji, wonderful experience Thank you so much for sharing Thank you so much, Uncle Look forward to seeing you more often Sure Uncle Ji, sure The first satsang, I could not hear My apologies, I was I think there was something not right with my system Aunty, आप पिर से अपना हैं रेस कर दीजे And I will again request you to share satsang Jaino ने भी सबसे पहले hand raise किया था, please Tब तक, Aarti Auntie, please unmute and continue Jai Guruji, संकर्जी, Jai Guruji, मेरी गुरूजी, आपने बेटे का करने वादी थी, अभी शबद में जैसे दोने शुना रहा हूं Jai Guruji, मैं कहीं अचिली ड्राइब कर रही थी, तो मुझे रस्ते में फोन आया, मेरी अंकल के फ्रेंड का Jai Guruji, मैं अंकल को लेफ्त में बहुत पेन हो रहा है, तो हम क्या करें Jai Guruji, मैंने का कि समझ नहीं आया, मुझे एक दम से ड्राइब कर रही थी All of a sudden, मैंने बुला, आप मैं एक बिस्क्रिम लो, और उनको होस्पिटल अगर लेके जाना है, तो उनको घर के पास हमारे चननदीगी होस्पिटल है, वहाँ पर लेके लेके तो मैं भी जब तक पहुशती हूं अंकल की फ्रेंड हूं को वहाँ ले गए और अबिस्ली क्योंकि ऐसा होता है कि नॉमली हम इतना कैश करी नहीं करते हैं तो वह एड़िच तो उन्होंने एमर्जंसी में ले लिया बट उनके बस कैश नहीं था तो उनके स्टार्ट नहीं होता तो अल अब अबसदन मुझे घराफ़ान आया हूंका तो मैं था एकांच विया अप बोलो कि आप स्टार्ट करो लेगन वह बंने कुछ भी नहीं किया और मुझे अ बालूम चला की उनको हाट अट अच्छिए हूआए वह जैसे ही अंदर गए स्टार्ट कर वा कई जैसे ही अंदर गए सब्स्ट कुछ जैसे ही सब कुछ हुआ, डॉक्टर ने मुझे अंदर पॉल किया कि आप यह देखिए, हमने उंकी वो बनाई है, इसमें क्या करना है, मैंने समझ नहीं आरा था, बिलुक्तु ब्लैंक थी, और मैं वहां चाहके अंदर खड़े-फड़े मैंने का जो आपको बताओ मुझे क्य अच्छी सफंग भी यह इसले शब मैं अक्टोश रणा रही हूं, इस टाइंट जोड़े और मैंने बॉला की आप स्टुछ रवाया, सब्स्टुछ हुआ, अच्छी मैं हूँ क्या राता कि मैं 40 देस्ट कम चलिया करेते गुरद्वारे हैं, तो मुझे यह वा कि आज तो म मेरा चलिया बीच में छूच जाएगा, दूरिंग अच्छी मेरे दिमाग में यह चीज चल रही हो लिए, अब मैं अंकल को छोड़ के जा भी निए पहुँ और मेरा चलिया बीच में रह जाएगा, और जैनुरी कर था तो बहुत लेट भी नहा सकते थे, मैं कॉस्ट समझ अंकल को सीसे यू में शिफ्किया, अंकल को बैड नंबर दू सेवन मिला गुरूजी की किर्फा से, और जैसे मैं बाहर बैठे वे थी तो अग्दम सैसोवा कि जैसे मैं क्यों ना मत्ता ही टेका हूं, अंकल तो अंगर रूम में है, मेरा वो जो चलिया वाला जो टेस्टिंग अंपला श्याग वो टाइम का वो गुरूजी ने एक से करवाया कि मैं महाँ जाके नक्सा भी टेखे आई, नेक्स रे फिर से गई, ये सारा कुछ जो हुआ था को फ्राइडे का डे था, और मंदे अंकल भी थी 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 था, सारा कुसुज़ होने के बाद अपने घर पे शि अंति रेंगे, स्चिकराना गुष भुरूजी माराज। तो अपने आपको खुश नसीब समझता हूं कि आपको आपको खुश नसीब समझता हूं कि आपको एसी डिवाइन संगत के सामने हूं मैं and I'm getting very nervous first of all so I'm really sorry about that तो ऐसा मैं सटसंग अपना स्टार्ट करूँगा ये बता के कि first I was in Bangalore तो Guruji और मेरा connection mainly I was when I was in Gurgaon so I was going back to my college so college के लिए बस कुछी दिन के लिए मैं गुरगाओ आया था फिर में को बैंगलोर जाना था so Bangalore गया तो Guruji और अपनी संगत से जोड के रखा वो मतलब बहुत लंबा सटसंग हो जाएगा एक छोटा सा मैं इंसिडेंट बताऊँगा कि I was just sitting and मेरे head में बहुत जादा दर्दोने लगा सटसंग के बीच में तो चलता रहा चलता रहा शबच चल रहे थे I was like कि जो भी होगा महराज जो जाएंगे वही होगा तो बैठे वे थे फिर उसके बाद जैसे ही मतलब मैंने जो गुरुजी के सामने प्लेट में जो रोटी रखी जाती है तो वो उसका एक बाइट मुझे दिया गया वो मैंने जैसे ही सटसंग खतम हुआ जैसे ही तब मेरे को मिला जब सटसंग अल्मूस्ट खतम हुआ और सबसे पहले शायद में को ही मिला लगी ली जैसे ही मैंने उसको खाया और मैं हैडेक स्टसंग फ़ुए नोर्मल एक बस मैं छोटा सा और एक सटसंग सुनाँगा जो मतलब इस इस था लाइक मोस्ट डिवाइन सटसंग एवर हपन तो वी सो आ वस इन बैंगलाथ गुरुजी के सामने मतलब मैं कोई जूट नी बोलना चाहता तो I had failed in one exam of mine तो उसमें I was like mentally बहुत जादा बुरा हाल हो रहा था कि यार फेल हो गए मतलब गुरुजी क्या टेस्स ले रहे हैं मैंने पड़ा तो इतना सारा था और मतलब ओवर कॉन्फिदेंस में आके मैंने पूरा खराब कर दिया अपनी महनत and my parents were also कि यार तू तो पड़ाई नहीं करी and they were scolding me but Guruji नहीं कि मैंने पड़ाई करी है और मैंने महनत पूरी लगाई है लेकिन फिर एक मेरी दोस्त के घर पे सथसंग था तो I went there Bangalore में तो I was just sitting and मतलब मैं जिम से जब आ रहा था जब मैं सथसंग के लिए निकला नहीं था तो जिम से मैं वापस आ रहा था तो I was like Guruji आर आपका सर पे जो आप बोलते हो कि मम्मी मेरी मम्मी में को कहती थी Guruji जिसके सर पे हाथ रख देते है ना एक बार वो उसका कुछ कोई नहीं बिगाड़ पाता और मतलब उसको आगे ही बढ़ते रहना है लाइफ में ऐसा कुछ उन्होंने में को कहा था तो मैंने Guruji को बोला यार Guruji आपका हाथ है क्या मेरे सर पे मेरे को तो पता नहीं चल रहा है अभी इतना जादा मतलब मेरे को mentally इतना सहना पड़ रहा है मतलब अगर मैं अकेला होता और मेरा रीटेस्ट में अगर मेरे पेरेंट्स वेरेंट्स को नहीं पता होता तो आइवुड आव हैंडल इट लेकिन वो नहीं हो पाया तो पेरेंट्स को तो पता लगना ही था तो ऐसी फिर मैं सत्संग में गया तो एक आँटी आई थी उन आँटी के साथ अक्चली ये प्रॉब्लम थी कि एक-डो संगत की थोड़ी बहुत लडाई हुई थी कि आँटी बहुत जादा गुरुजी को मतलब ऐसा कुछ मतलब एक-डो संगत के साथ थोड़ा miscommunication होता था and she wasn't liked in the संगत overall but but कोई नी I was I was doing my seva in the whole satsangh she was sitting in one corner or और फिर प्लीज अन्यूट रेटेक अंकल या हां जी am I audible now? येस तो मैं कह रहा था कि जैसे ही मैंने देखा कि मतलब आंटी chair पे बैठी थी है and I was done with my seva तो मैं उनके आगे आके बैठ गया तो उन आंटी ने मैं मेरा एक गान एक शबद बजा लग खुशियां पाथ्चाहियां and that is a 12 minute शबद and I was crying the whole time like मतलब crying like crazy because मतलब मेरी जो आंटी मेरे सामने तक बैठी थी वो तक मेरे को देखके रोने लगए कि क्या हो गया है मतलब ऐसे बिल्कुल I was like बिल्कुल on the ground and I was like begging to Guruji Guruji रोना रोक दो यार Guruji पता नहीं क्या हो रहा है ये मेरे को रहा हूं and it is a very positive vibe in that दरबार और मैं ऐसे रो रहा हूं क्यूँ हो रहा है मेरे साथ क्यू हो रहा है मेरे साथ कोई कंट्रोल में नहीं हूं अपने सेंसस के फिर आंटी ने क्या किया आंटी ने मेरे शोल्डर दबाई पहले में को जल प्रशाद वगेरा दिया गया संगत के थू सेवा दास के थू फिर एक आंटी मेरे सर पे अपना हाथ रख दिया एंड ऐसे ही उन्होंने मेरे सर पे हाथ रखा और थोड़ी देर ऐसे दबाया मेरा हाथ और इट वस my crying stopped I was back to normal and doing back I go but back to the doing the seva that's it और मतलब ऐसा हुआ कि मतलब चुटकी में खतम बस सब सब खतम कुछ मतलब वीकनेस नहीं कुछ कुछ नहीं सीधा सेवा पर लगो तो दिस वाज मैं सट्सान वंडर्फू जैगुजी थैंक यू सो मच रितिक अंकल जैगुजी परीश मुलतर अंकल प्लीज अन्मुट Harish Malhotra अंकल प्लीज अन्मुट Am I audible? Yes, please, uncle. Go ahead. Yeah, Guruji. Yeah, Guruji, uncle. In April 2019, actually, my sister-in-law, Karuna and Ajay, our brother-in-law, are devotees of Guruji. And in 2019, April, I had a health issue. I was diagnosed with renal carcinoma prostate. So we were quite perturbed. I am basically, I am myself a doctor. I am a dermatologist. And at that time, I was civil surgeon. So we were busy in our own minds, what to do, what not to do. Then one day, my auntie talked with Karuna, and she said, go to degree. And we went there. We had already taken the time for surgery. That was 26th June. And when I went there, I had a feeling that when we had that Langar Prashad, Chai Prashad, and Jal Prashad, that we had already got our treatment. And on 22nd, we left for Delhi, because the surgery was planned at Apollo. And 22nd, 23rd, 24th, we daily had visits to Badi Mandir. Not we. Guruji was calling us, and we were going there, having our Langar Prashad, Chai Prashad, and all. And I told my auntie that, of course, it is a very major surgery, but I don't think Guruji will keep us for more than three days in the hospital. And it happened like that. 25th, we got the admission. 26th, it was operated upon. Of course, it ran into seven and a half on hours. And on 29th morning, we were discharged. And everything, I am a bit obese, but everything went as per books, as planned, that you have to take feed after 24 to 48 hours, that you have to walk on the next day. It went like as if I was a very healthy and hearty and active person. And on 29th of this June, we came back home. And later on, last year, in COVID times, we were quite hard-pressed, and I had developed some respiratory problem. It was of quite a severe nature, but my colleagues at Patiala were not able to diagnose even after radiology, all and all. So they had given me heavy doses of steroids, and I developed diabetes. I was very stunned, and my PSA levels also rose, probably because of steroid, or probably something, something happened inside. I was quite perturbed. Some of my, when I talked to my surgeon at Delhi, he said, the OPDs are closed, Harish, you go on with nothing to worry. We will wait and watch. But inside, you are worried, because the name of the disease itself is such a thing. So one of my juniors, who is from Sanjay Gandhi at Delhi, he said, sir, you take this tablet, start with it. The PSA came down. Slowly and slowly, things are starting getting into control. In March, I had a visit to my surgeon at Apollo, and he said, how long, you are a young man, why do you go in for medicines, you go in for your, this radiotherapy. That was a bit shocking. I said, why do you have to radiotherapy, it has its own side effects? Can I know you are a young man? I went to the radiotherapist. He came also to be from Ptiala, quite a youngster to me. I was quite disturbed. And they said, can you, then I talked to a few other surgeons of mine, colleagues of mine, my seniors or my juniors. They said, we should first go in for a PET CTPS MS scan. Then we will decide what to do. I was quite pertraved when to do it or not do it. Then suddenly, I came to know one of my patients who visited me at the end of August that the Dugri Mandir has opened on 15th of August. Whereas I daily follow that Mantir job from Bade Mandir at 7. I could not come to know that Dugri Mandir has been opened for Darshans. So I tried that. I came to know it is going to be there. Opening will be on 3rd of September, the first day of the month. My daughters tried that we should get an e-pass. We couldn't get a pass because the rush is so much. Then I was perturbed that before I get a PET done, I should visit Dugri Mandir. I should have his blessings, Guruji's blessings. Because daily, I try to be as close to him to seek his forgiveness for any sins I have committed or not. That he is by your side. He is your father. He is your guide. He is your Lord. He is everything. Then one fine day, I was sitting at my place. I talked to one of the devotees. He said, Uncle Guruji is calling you. Come along. Don't worry. No, he passed. You will be there. Nobody will stop you. And lo and behold, we all went there. We had very fine darshans, blessings. We had that langar prasad. And then I told my auntie that Guruji has already treated it. Yesterday, I got that PET done, CTPSMA. And thankfully, with the blessings of Guruji. He's a mute, Uncle. Grateful to him for giving much of blessings to my daughters, to me, to my auntie. And I always pray that he keeps us along in his churns and make us, make our lives healthier, peaceful, prosperous. Jai Guruji. Shukrana Guruji. Anantam Shukrana. Bayant Shukrana. Thank you, sir. Jai Guruji, Uncle. Thank you so much. Jai Guruji. Jai Guruji. Jai Guruji. Read me note 10. Bro. Please unmute. Please unmute. Jai Guruji, Uncle. Jai Guruji. Jai Guruji, Sari Sangat. Mera Satsangh as a key. Mirko na sewa karnega bot rata hai. To me, na degree me sewa karna tha. Ya, phir bade mandir me sewa ka tha. Kye, mujhe sewa chahiye. To, paapa ke baas na, komander sharma uncle ka number tha. To, maine uncle ko phone kiya, ki uncle, mujhe na se sewa karna hai. To, uncle nne ka, thik hai, beta, aapna eki number hai, Narayan Bardwaj uncle ka. Aap unse baat karo. To, maine unse baat karhi, to, unhau nne ka, ki, beta, kaan ke rane vali ho. Maine ka, uncle, mein Shabat se hoon. Ambala ke paas hai. To, kya, te, beta, aapki dili me to sewa lagni mushkil hai. Por, door bhi padega aapke. To, aap dugri me try karo. Maine ka, thik hai uncle. To, wahan pe bhi, tab bhi, meri mtlap sewa lagni paai. To, maine man me socha raoong ki, yaar, maine sab logoo ke paas jaa ke bora rao ki, meri ko sewa karna hai. To, maine abhi tuk, Guruji so, bola hi nahi ki, Guruji. Mujhe sewa karna hai. Ma sewa karna chaatata ho, kya, mujhe sewa mil sakti hai. To, aeasi, maine, aeasi, jab, bäťta ho, Guruji ke baas, to, maine, Guruji ko bola, Guruji, mujhe na sewa karna hai. Ya, mujhe bade mandir sewa mil jai, dhugri sewa mil jai. Mujhe sewa karna hai. Aagar aapko lagtay ki, yaaam sewa mil sakti hai, mujhe to, thik hai nai, to, Guruji, koji, koji baat nini. To, aeasi, kya huwa, shivaratri wale din ambala se na bus hai tii. To, woh, bade mandir jari thi. To, hama, maa ke saath gaya ta, maa aapni bus me. To, hama, maa, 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 jinn ke saath na baetha ta, aeasi, da. To, hunna, mea, poccha, baeta, aap, kya, gara hai tu? Maine ka, aeasi, maai to, bide tak karraho hung. To, aeasi-aasi, aeasi, aeasi. To, aeasi, kaatai ki, plus two ki books hoongi Maai kahan ji, aeasi, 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 paadhi hai. To, woh, kaatayi ki, na, mėri bieťi hai, unko chahi hai. करनी है तो आप अपने हस्वेंट से पूछके बता देंगे की सेवा मिल सकती है कोई बात नहीं हो जाएगा तो जब अभी रिसेंट्ली जब डूगरी खुला तो मैंने ना अन्टी को फोन किया कि आंटी मुझे सेवा करनी है अंकल से पूछ के बता दो तो अंकल से जब बात करी तो अंकल ने का कि हाल मिल तो जेगी बट अभी कुछ क्या नहीं सकते कि वहा ना रातकों में साड़े वारा जहे में अंकल को ऐसी में अपने रूम में था तो मैंने गांगा देखंगा अज से गाड़ी में जह के बैठ जूंगा मैं था टेक कि अपना आजूआ जूँआ बस पकड़के तो एक पनका चान को आउन्ट आए वाहा पर सेवा सब्सक्राइब करों तो अंकल नहीं पर चलो कोई बात नहीं मोजयी सेवा नहीं था, पारकिंग को नहीं थी को थे Ultimate ठाम को भूजशनम लिकिरोयिंग। देखते हैं भी देते हैं तो अंकल ने फिर थोड़ी देर बाद चलो बेटा वहां पे सेवा कर लो तो मापे मुझे सेवा मिलगी मैं बहुत पुछ रहा पूरा दिन गुर जी ने प्रिक चाली मेरी पूरे दूप मैं खड़े रहे अपना अच्छा सेवा करी तो ऐसे फिर मेर डिम अच्छी ने आकर एक प्रिक जरल हे तो अच्छी ने चोने टुक्रना पर सेवा कर चाल होंगत तो गुर्जी के सवरी तो नो गुर्जी मेरे द्रीम में तो गुर्जी ना लेटे हुआ है या बैठे हुआ है सारी संगत भी आ रही है तो गुर्जी ना मैं गुर्जी के साइड में खड़ा हूं तो गुर्जी मुझे कलेंडर वला वह देते हैं तो मैंने का अंकल मैंने का गुर्जी नहीं पहले आप मेरी बात सुनो, तो मैं ऐसे कहते हूं, आगे से मेरे मम्मा रोते हुआ आ रहे हैं, उनकी थोड़ी बहुत बूरी हालत है, तो वो रो रहे हैं, और गुर्जी ने नो उनको कुछ बोला है, वो मुझे याद नहीं कि क्या बोला है, तो मम्मा भी रोने लग जाते हैं, और गुर्जी ने बहुत प्यारी स्माइल दी और मैं गुर्जी के पास जाके बिलकुल एंड़िया और गुर्जी के ऐसे जय गुरुजी दर्शन करें, जय गुर्जी, अंकल, जय गुर्जी, यह थेक्यू अपका नाम क्या है, आपके फोन से पता नहीं चलता, अंकल मेरा ना मैं चाहूंगा सबसे पहले जिन आउंटी ने हैंड रेज किया था जो मेरी गलती की वज़े से सत्संग उनका बीच में रह गया प्लीज अगर वो अपना हैंड रेज कर सके और या अन्म्यूट करके शेयर कर सके अल फिल सो मच बेटर अगर अंकल उनका नाम सरीता गोल आंटी था सरीता गोल आंटी प्लीज अन्म्यूट अंड शेयर यार सत्संग यह वी हो सकता है वह छोड़की चली गहीं हो तो दिखा रहे हैं उनका नाम ठीक है सरीता गोल आंटी प्लीज अंम्यूट एंड शेयर जैंट जैंट जैंगर जैंग अंकल आवाज आ रही है आए इंगल जैंगर जैंगरूज जैएगुष जी हुझात। मुझे तो समझ ही निहाँ रहा। इतनी खुशी हो रही है और की बोला ही नहीं जा रहा हुझ से कुछ। मैं इस पुछ फस इतों पर पर एपनी सिस्टर के पास है। हरी जान मेरी सिस्टर का नाम है गेर सो साइटी में हैं थी। तो मेरी सिस्टर ने मेरे को बोला कि आज ऐसे ऐसे सत्संग है, मेरा तो पून चलनी रहा, तुम अपने फोन में जरा देखो, और ये तो हमने छोड़ना नहीं आई है, शर्मा अंकल का सत्संग है, ये तो बड़ा ब्लिस्फुल सत्संग होता है, ये तो हमें जरूर सुनना च आती, और दिल से मैं गुरू जी को बहुत मानती हूं, गुरू जी ने मेरे साथ इतने सत्संग किये हैं, मेरे को इतना ब्लेस किया है, कौन सा सुना हूं, कौन सा नी सुना हूं, मुझे समझ ही नहीं आ रहा, मेरे मुझ से कुछ बोला ही नहीं जा रहा, एक सुना दीजे ब लगी हुई थी और वर्लपूल में जॉब लगने के बाद जब वर्लपूल की जॉब को छोड़कर MBA करने गया तो उसके बाद जैसे MBA करके गया और लॉट कर आया तो मार्केट में रिसेशन आ गया और उसकी जो जॉब थी वह दुबई लग शर्जा में लग गई थी टिफनी में हम लोग नहीं चाहा रहे थे कि हम टिफिनी में उसको जॉब के लिए बहार भेजें और हमने उसको कहा भी कि बिटा आप यहां पर अप्लाई कर लो इंडिया में तो लेकिन उसने जैसे बच्चे अपनी चलाना चाहते हैं ऐसी उसने भी नहीं बात मानी और उसको दो त बहुत आता जाता रहता था तो वो गुरुजी से बहुत कनेक्ट था उसके वो सो रहा था और सोते सोते उसको लगा कि जब ज़्यादा परिशान था सोते सोते उसको लगा कि गुरुजी जो हैं मेरे बैड पर आकर बैठ गया और उसको कुछ दो तिन तारीक दो तिन तारी उसको बोल रहे हैं और वो फिर मेरे पास आया कहता है मंदी मंदी गुफ जी मेरे पास आये यह सब उसको डूर्यम लग रागा वो मेरे पास आया तो उसको लगा कि गुरुजी के हाँ चाय प्रशाद भी मिलती हैं चलो मैं किचन में जाता हूं वो किचन में गया ड्रीम में ब्रेड और चाय प्रशाद और भभुजिया लेकर आता है और उसके बाद जो है वो जैसी आता है तो देखता है बेड पर तो गुरुजी आ नहीं मेरको उसने आके बोला कि मम्मी मेरको तो ऐसे गुरू जी सपने में आये हैं सब हैं तो मैंने का ये जैन अंकल और अपनी मौसी के पास बहुत ज़्यादा इंफ्लूएंस में रहता है उनके साथ ये बहुत बार गया तो इसको लगा होगा पता चलेगा फिर हमें बाद में पता चला कि तीन दिन बाद ही जो है वो डेट भी तीन थी और तीन दिन बाद ही जो है उसको आफर लेटर आ गया और गुरू जी ने हमें ऐसे ब्लेस किया कि मेरा बेटा जो है वो बाहर जाने से भी बच गया और उसको डेली में ही जॉब अच्छी मिल गई और इश्वर की इतनी क्रपाया कि आज तक उस लड़का वो तब से बहुत प्रोग्रेस कर रहा है उसने आज तक पीछे मुड़ कर नहीं देखा और मेरे लिए तो मैं कहते हूं हर मां को ऐसा बच्चा मिले बहुत सेवा करता है हमारी जै आटी बाहर जाने से बच गया थोड़ा सा बुझे अजीब सा लगा बाहर जाने से कोई प्रॉब्लम नहीं अगर कभी जाने का उसका मन करें तो जाने लिए अंकल मेरे लिए ना अगर वो बाहर चला जाता ना तो हमारे फैमली का वो पिला रहा है अच्छ ठीक है है एक मुझे तरू आपने मेरको मौका दिया कहने का मैं हिंबत ही नहीं कर पा रही थी पहले तो मैं सम्झी नहीं आप शरीता गोयल मुझे को ही कह रहे हैं मैं इतनी एंशनल होगी मुझे किसी और आंटी को बोल रहे हैं जी आँटी टेंक यू अज का आजके इस हैं शिदका जै गुरुजी, सभी गुरुजी के डिवोटीस को, मेरा सस्तंग बहुत खुशी वाला नहीं है, बट मैं ट्राइ करूंगी बताने के लिए, am I audible all of you? यस प्रूजी बहुत अच्छा नहीं हुआ है, बट दो महिने तक मैं गुरुजी से बहुत अपसेट भी थी, जब मेरे हजबं को, मैं हुपन वस रहीं यंग, and I have two boys, और तो यहां फ्री मंस पहले मेरे हस्बंड एप्रूजी को, मैं हुआ हुआ प्सक्राइब गुरुजी, just sitting next to me uh when he got covid he was continuously doing mantra job he was a very very uh you know he was follower guru ji we used to go to bade mandir humko prishad bhi milta tha and hum both couples hum dono couple bhoot bhoot zhada khush te ek dusray ke saath guru ji ne bhoot bless ki a hai bhoot jaga pe hume but jab unko kovid hua to he was wearing guru ji's uh locket or uh unko le jaya gya he was uh jab unko le ke jaya gya wahan pe uh hospital mein because his oxygen was getting down do de nin tak he was able to talk after that ho nahi uh unko ventilator pe dal dia you won't believe mire paas ek din ek taxi aai mujhe nahi pata us uh khandh prishad bolte hai usko ya kya woh taxi mire ghar ke bahar ake ruki or mujhi kisi ka call aya joh guru ji ki hi devotee hai ki aap please ya apne husband ko khila dijiye ka sughay i went to the hospital aur mene nurse ko bhoot request kari ki please ya meere husband tuk agar aap unke tang mei chata denge to shayad unko relief mil jae ga the same day my husband expired i i was not able to tell ki ya asa kyun kya guru ji but later on doctor told me ki your husband went to dialysis and so many troubles he was facing to guru ji ne joh aap ki takliefen thi aange maybe woh bedridden ho jate ya ya woh nahi u'th pate aapke chhoote bachje hain aap unko kaise manage karte husband ko kaise dhe ghar ko kaise dhe because i don't have anyone with me aaj is pal mein three months ke baad i am realizing ki guru ji ne meere saath jukkia woh ek meere liye blessings thi shayad because woh amritwele gahe sabse vada baat woh monday ko unki death hui subhye 4 bajay wo gahe us din ekadasi ka dhin tha guru ji ne straight unko apne charno me liya unki shayad joh woh anndar se apne pran na hii chhod baar hai thay guru ji ne unki madad kari so zaruri nahi hai ki har khushi hi hooti hai kuchh chisai aisi hooti hai joh hume nahi pata is time whether it's right or wrong but guru ji apne hesaab se usko thheek karte hai which i feel ki guru ji mujhe bolte hai har time ye baat later on guru ji is talking to me and he's telling me all these things so he has taken my all sorrows and i'm trying to get back to my normal routine and by joining i joined actually this satsang because of rohini auntie today she told me this is the beautiful satsang you should join and you will definitely be blessed and i feel blessed because of guru ji and he will definitely take care of my boys and one day i'll feel proud of that shukrana guru ji thank you thank you priyanti for sharing your satsang thank you for this understanding and we always and all of us must definitely trust maharaj yes she is with us yes thank you and uh with this we conclude today's uh satsang